हलो फ्रेंड्स वेलकम टू आल आज मैं आपके लिए वीडियो लेक्या रहा हो देखे सबसे पहली बात 13 रुपे का डिविडेंट डिक्लियर किया कमपनी ने आज था रिजल्ट कॉर्टरली रिजल्ट और दूसरी बात 32 रुपे के स्टॉक के बदले मिलेगा ताटा का 510 प्रॉफिट यह ऐसा नहीं है दो कंपनी जो मर्ज हुई थी अब उसका जो स्वैप रेशियो है उसके साथ आपको यह चीज मिलेगी और साथ में रिजल्ट देखते हैं कौन से कंपनी है टाटा की है वह सब चीज़े देखते हैं च्छोटे से वीडियो में क्या फंडामें लेके आए जाता है आज 25 एपरिल 2019 है साड़े साथ से आठ बजे के बीच में यह रिजल्ट आया है कंपनी का नाम जो है वह आप देख लेंगे यह देखिए कंपनी का नाम है टाटा स्टील लिमिटेड टाटा स्टील लिमिटेड का रिजल्टा है 13 रुपे का बढ़िया अभी डिविडेंड अप्रूबल होगा उसके बाद फिर आपको बताया जाएगा रिकॉर्ड देट दूसरी बात पहली इंफर्मेशन आपके साथ मिल गई होगी आपको कि 13 रुपे का डिविडेंड है दूसरी इंफर्मेशन टाटा स्टील का जो मर्जर हुआ बमनिपाल स्टील लिमिटेड यानि की टाटा स्टील बी एसल लिमिटेड अब आप देखें अब जो इसको पहले भूसन स्टील लिमिटेड कहा जाता था टाटा स्टील लिमिटेड अब कंपनी का जो यहां पे मर्जर हुआ था अब मर्जर के साथ शेर देखे अभी बढ़ आप देखोगे तो टाटा श्टील क्या है अलग है पांसो दश का शेर है यहां टाटा श्टील भीए सल क्या आप सोच रहेंगे यह तो बढ़िया बात है एक के बदले इतने शेयर अब बात आती है अगर आप देखें कि किस तरीके से आप इसको देखिए अब हम आपको दिखाता हूँ यहाँ पे पांचाल लीजिए और यहां पर देखिए 32 रुपय का शेयर आपको 15 से गुड़ां किया जाए तो टोटल होता है टाटा स्टील की 10 रुपय की और यहां पर तो टाटा स्टील भी ऐसल है उसकी फेस बैल्यू है दो रुपय की चलिए बढ़िया है यह भी अच्छी चीज है अब रिजल्ट है उसके बारे में देखते हैं रिजल्ट कैसा रहा सबसे पहले हम बात करते हैं यह कंसॉलिडेट है अगर आप देखें के टाटा स्टील के अंदर बहुत सारी सबसेडीय है बहुत सारी छोटी चोटी च्छोटी कंपनी टाटा स्टील के नाम पर देखिए अब कॉर्टर में कितनी थी 39,000 करोड की और लास्ट येर मार्च कोडर में थी 33,000-34,000 करोड के आसपास की पूरे साल का अगर लेखा जोखा देखूगे तो 1,25,000 करोड की टोटल इंकम पिछले फाइनेशल एर में थी इस फाइनेशल एर में 1,60,000 करोड की टोटल इंकम है बहुत बड़ी है नाम ऐसा लग रहा है यह इतने 1,60,000 करोड अब आप खुशे कितना जबरदस बिजनस है टाटा स्टील का प्रॉफिट की बात करते हैं प्रॉफिट और लॉस एक्सपेंसेज भी होते हैं बिजनस इतना बड़ा है प्रॉफिट and loss यान की प्रॉफिट आफ्टर यह देखें प्रॉफिट and loss for the period 2300 करोड का प्रॉफिट इस कोटर में हुआ है पिछले कोटर में 1750 करोड का था और लास्ट यही प्रॉफिट 14,688 करोड का था चलिए भाई बढ़ी है अगर और और पूरा डिटेल देखा जाए पूरे साल का लिखा जोखा देखा जाए तो यहां पर प्रॉफिट में कमी देखने को मिल रहे हैं 17,760 करोड का प्रॉफिट इस क्वाटर में 9,098 करोड का प्रॉफिट शोगी है मतलब कमी जरूर है पिछले साल के कमपैरिजन में आप खुछ देखे क्योंकि यहां पर बहुत सारी चीज़े आप देखो देखे एक्सपैंसे कितने बड़े हैं तोटल इंकम के बाद अगर आप देखोगे एक्सपैंसे में अच्छा खासा जंप देखने को मिला है तो एक्सपैंसे के साथ साथ इन्होंने कमपनीज खरीद रखिये वह बाइकरी टाटा स्टील का मर्जर हुआ टाटा स्टील बी एसल को लिया गया तो वह सारी चीज़ो सतावन हजार कोड का मार्केट केपलाइशन और डिविडेंट बहुत बढ़िया डिविडेंट देता है इस बार कितना दिया है 13 रुपे का डिविडेंट दिया और वह से पिछले साल देखिए 10 रुपे का डिविडेंट दिया था और वहीं पे 2 रुपे 50 परसे का दूसर टर्निंग पर शेयर अब देखोगे तो दोनों एक ही है सब चीज सेम ही है तो सब सेम ही है मैं तो यही कहूंगा टाटा स्टील बी एसल का भी टेक्निकल लेबल पर गडर देखें स्टाउक को बढ़िया जबर्दस जंप देखने को मिली थी और स्टॉक अब रिवाइब हो रहा है वापस रिवाइब हो रहा है यहां से जिदो डिरकर करते डिवाइब हो रहा है जरूर्ग शेयर में गिरावट आई है आज की डेट में 510 पे आके प्लोज हुआ है और शेयर होडिंग पैटर्न देखते हैं इसका किस तरीके से है टाटा स्टील का टाटा स्टील का शेयर होडिंग पैटर्न